neeli jheel. Kamleshwar ने लिखा है इसे, कमाल की कहानी है और इस कहानी का जो एंड है वो मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। तो आखिर तक सुनिएगा, शुरू करते हैं। ये तीस साल पहले की बात है जब एक ब्रिटिश ऑफिसर ने इस झील को देखा था तो कहा कि कितनी खूबसूरत झील है, मानो ज़मीन में हीरा जड़ा हो। और उसने झील तक के लिए पक्का रास्ता बनाने का ऐलान किया। मज़दूर बुलाए गए और काम शुरू हुआ। उन्हीं मज़दूरों में वो भी था, वो जिसकी कहानी है, वो जिसकी कहानी नरेटर हमें सुना रहा है। उसका नाम आगे आएगा, सुनते रहिए। और जब उसने अंग्रेज साहब की मैम की आंखों को देखा था तो वो एकदम से बोल पड़ा था, कितनी खूबसूरत है, बिल्कुल neeli jheel की तरह। उसका मन होता कि किसी बहाने से फूल सी मैम को छू ले, लेकिन हिम्मत नहीं पड़ती थी। उसकी इन हरकतों पर बाकी मज़दूरों को बड़ा गुस्सा आता। एक सुबह काम शुरू होते ही कुछ सैलानियों की पार्टी वहाँ आ रुकी। कुछ साहब थे और कुछ औरतें थीं। औरतों के कंधों पर कैमरे थे और साहबों के कंधों पर एयर गन्स। खाने पीने का सामान था और वो बोझ उनसे चल नहीं रहा था। औरतों के खूबसूरत चेहरों पर पसीना था। उन्हें देखते ही काम कर रहे मजदूरों ने भांप लिया कि वो क्यों रुके हैं और इसीलिए सब के सब अपने कामों में और भी ज़्यादा बिजी हो गए, सिर्फ एक को छोड़कर, और वो था वो महेशा, कहानी का मेन कैरेक्टर। उसका नाम महेश है, लेकिन सारे मजदूर उसे महेशा महेशा बोलकर पुकारते हैं। तो जो ये महेशा था वो तैयार ही बैठा था कि कोई उनमें से औरत सामान उठाने को कहेगी और वो तुरंत उस काने मेट से पूछकर मदद के लिए चला जाएगा। और वह बार-बार उस नीली साड़ी वाली औरत को हैरत से देख रहा था कि जैसे उसने यही तय किया था कि नीली साड़ी वाली औरत कहेगी तो वो तुरंत फावड़ा फेंक देगा और सामान उठा लेगा। कि तभी नीली साड़ी वाली ने मौका पाकर मीठी सी आवाज़ में बोला, कोई मजदूर मिल जाएगा यहाँ? महेशा को ये बात अच्छी नहीं लगी, वो नहीं गया। अरे ज़रा मदद के लिए चाहिए, ये सामान झील तक पहुंचाना है, वो फिर से बोली। महेशा का दिल बहक उठा, शान से बोला, मदद चाहिए, मदद मिल सकती है ऐसा बोलिए ना। दौड़कर मेट के पास गया और सामान उठाने की इजाज़त मांग लाया।
गर्व से सामान उठा लिया। महेशा ने चलते चलते कई बार उससे बात करने की कोशिश की, लेकिन कोई जवाब नहीं। वो नीली साड़ी वाली एक आदमी से मुस्कुरा मुस्कुरा कर बातें कर रही थी। तभी गलत रास्ते पर मुड़ते देख वो लपक कर नीली साड़ी वाली औरत के पास पहुंचा और बोला, आपको रास्ता नहीं मालूम, हमारे साथ आइए, इधर से दलदल पड़ेगा। दलदल? वो चौंक कर बोली। उसका ये चौंकना महेशा को बड़ा अच्छा लगा। कानपुर में मिल से छुट्टी पाते ही वह चौराहे के कोने पर रुककर इसी तरह औरतों को देख देख कर खुश होता था। झील आ गई, सब रुक गए, सामान वहीं उतरवा लिया गया। हल्की हल्की ठंडी हवा झील की ओर से आ रही थी। तभी अचानक नीली साड़ी वाली औरत ने झील के पानी की तरफ इशारा करते हुए कहा, पानी का सांप, सांप तैर रहा है। महेशा खिलखिलाकर हंस पड़ा। एकदम से बोला, सांप नहीं है, एक चिड़िया है वो। चिड़िया? बकता है, नीली साड़ी वाली ने प्यार से कहा। न माने तो देखती ना, वो जो काली चिड़िया बैठी है ना, उसी का साथी है ये सरप पक्षी। वो काली चिड़िया? अब नीली साड़ी वाली उससे बात कर रही थी, सवाल पूछ रही थी। तभी एक साहब को बंदूक संभालते देख उसका मन भारी हो गया। अभी एक पल पहले का महेशा अपना सारा आकर्षण भूल कर चल पड़ा। रह रहकर उसकी आंखों के सामने वो बंदूक घूम रही थी और कानों में चिड़िया का शोर समाया हुआ था। उधर बंदूक चली और उसके बाद पक्षियों का कातर शोर। उसका मन उदास हो गया। वह तेज कदमों से लौटा और अपने काम में जुट गया। रात को जब पेड़ों के नीचे चूल्हे जले तो महेशा नहीं था। गांव से प्याज और मसाला लाने वाले चरण सिंह ने बताया कि वो वहीं गांव में पंडिताइन के घर पर है, द्वार पर बैठा है, उनसे बातें कर रहा है। अब जो ये लेडी है दोस्तों, वो एक विधवा है, लगभग चालीस साल की एज है उसकी, जिसका नाम पार्वती है। उस दिन के बाद महेशा अपनी गैंग में लौटा नहीं। झील तक जो सड़क बननी थी वो भी पूरी बन नहीं पाई। फिर महेशा और पार्वती ने शादी कर ली। लोगों ने काफ़ी बातें करी, पूरे गांव में बस्ती में बातें हुई उन दोनों के बारे में, लेकिन उन्हें किसी की परवाह नहीं थी। वो दोनों खुश थे। पार्वती रुपयों का लेन देन करती थी और बस्ती में ऐसा कौन था जिसे वक्त बेवक्त रुपयों की ज़रूरत नहीं पड़ती। महेशा अब निश्चिंत हो गया था, अब उसे काम करने की ज़रूरत भी नहीं थी। लेकिन अब भी जब कभी सैलानी लोगों को झील की तरफ जाते देखता तो अपने आप ही उनके पीछे पीछे चल पड़ता, शांत झील के किनारे पर चक्कर काटता और जब देर हो जाती तो घर की याद आते ही लौट आता।
एक बार वो दिन भर नहीं लौटा, आधी रात को लौटा। पार्वती ने नाराज होकर पूछा तो सीधेपन से कह दिया, जंगल तक गया था तीतर देखने। इतनी रात में तीतर? हाँ हाँ माना करो, देखो पैरों में कितने कांटे चुभ गए हैं, लड़ना है तो सुबह लड़ना। ये सुनकर फिर पार्वती ने बात बदल दी, रुपया बहुत फैल गया है, वसूल नहीं होता मुझसे, तुम जरा सख्ती से वसूलो। महेशा ने इनकार कर दिया, ये मुझसे नहीं होगा। अच्छा सुनो, मेरा मन है कुछ रुपया लगाकर यहाँ चबूतरे पर एक मंदिर बन जाए और हो सके तो मुसाफिरों के लिए एक धर्मशाला। तो इस पर महेशा बोला, ये धर्म कर्म तुम्हें कब से सूझ रहा है? लगता है आज दिन भर अकेले थी तो यही सब सोचती रही। अरे ऐसा नहीं है, बहुत दिनों से मेरी इच्छा है इसकी, मर जाऊंगी तो कम से कम नाम से एक मंदिर तो रह जाएगा। ये सुनकर महेशा कुछ देर शांत रहा, फिर बोला, तुम्हें क्या हुआ है? पता नहीं क्या हुआ है, बस्ती का अस्पताल बहुत छोटा है, यहाँ मेरी देखभाल नहीं हो पाएगी। अस्पताल? महेशा उलझ रहा था। तुम्हारी नासमझी के लिए क्या कहूँ, यहाँ पर मेरी देखभाल कौन करेगा? सुना है अस्पताल में तकलीफ भी नहीं होती, ऐसी दवाई देते हैं डॉक्टर। ये सुनकर महेशा हंसा। वो अब समझ पाया था और उत्साह से बोला, अरे जिला अस्पताल में चली चलना, पैसा सब देखभाल करा देगा। तभी पार्वती बोली, एक बात कहूँ, बहुत डर लग रहा है। अरे बेकार डरती हो तुम। महेशा को वो सब कुछ याद आता है, बच्चा पेट में ही मर गया था। पार्वती का शरीर धीरे धीरे नीला पड़ रहा था। उसकी बिगड़ती हालत को अकेली डॉक्टर ने संभाल नहीं पाई थी और आखिरी बार उसने महेशा को पास बुलाकर कहा था, अब मंदिर ज़रूर बनवा देना। और फिर पार्वती के निचले होठ सूख कर चटक गए थे। महेशा की दुनिया वीरान हो गई। बस्ती के आदमियों का यही कहना था कि महेशा पागल हो गया है। वह मुक्त और निश्चिंत महेशा एकदम बदल गया था। उसे सिर्फ पैसे की फिक्र थी। पार्वती का फैला हुआ पैसा वह बड़ी कड़ाई से वसूल कर रहा था। महेशा अब महेश पांडे के नाम से पुकारा जाता था। अब उसने काफ़ी बकाया रुपया वसूल कर लिया था। एक दिन हाफिज जी ने उसे हाथ पकड़कर बैठा लिया। एक वक्त था जब हाफिज जी की दुकान से महेशा खाली हाथ नहीं जाता था। हमेशा पार्वती के लिए बिंदियाँ चूड़ियाँ ले जाया करता था। बैठे बैठे बात चली। हाफिज जी बोले, सुना है मंदिर बनवाने के फिक्र में हो? बस यही एक काम करना है हाफिज जी, बस किसी तरह एक मंदिर और एक छोटी सी धर्मशाला बन जाए तो मन को शांति मिल जाए। पार्वती ने भी मरते वक्त यही कहा था। ये तो धर्म कर्म का काम है, बनाने खड़े हो गए तो दस आदमी आ जाएंगे, तुम शुरू तो करो।
ऐसे ही एक दिन झील वाले रास्ते पर कुछ लोग दिखाई पड़े तो वह उनके पीछे पीछे चल दिया। काफ़ी दिनों बाद वह इधर आया था। neeli jheel खामोश थी, किनारों पर गीली आंखों की तरह नमी थी। तभी संगीत की आवाज़ उसके कानों में पड़ी। आए हुए सैलानी कुछ गा बजा रहे थे। फिर सवन हंसों का एक झुंड अपने राग का स्वर मिलाता हुआ neeli jheel के दूसरे किनारे पर उतर पड़ा। महेश पांडे का मन न जाने क्यों भर आया। तभी एक तेज आवाज़ हुई और सारसनी की तेज चीख आई और गूंजती रही। वह बार बार चीख रही थी और सारस ऊपर चक्कर काट रहा था। सबन हंसों का झुंड खेतों में भाग गया। एक पल पहले का वो खूबसूरत वातावरण भयानक हो गया था। वह घर लौट आया। रात भर उस अकेले घर में उसे बार बार वही आवाज़ सुनाई पड़ती रही और फिर अचानक न जाने कहाँ से अस्पताल में चीखती पार्वती की आवाज़ सुनाई देने लगी। सुबह होते ही वह सीधा झील पर पहुंचा। उसे सारस दिखाई दिया। वह शांत पड़ी सारसनी के पंखों में चोंच गड़ा गड़ा कर उसे जगा रहा था और जब वह न जगी तो वह झील की ओर चला गया। उसका मन उदासी से भर गया। बस्ती की ओर चला आया। तभी ऐलान होता हुआ सुनाई पड़ा, चेयरमैन साहब ने चुंगी की कुछ जमीनों की नीलामी चार जनवरी सोमवार को चुंगी अहाते में आठ बजे से करने का निर्णय लिया है। चार जनवरी को अभी बीस दिन थे। महेश पांडे के दिमाग में चबूतरे के पास वाली ज़मीन घूमने लगी धर्मशाला के लिए। मंदिर और धर्मशाला की बात को लेकर वह सभी के पास गया। धर्म करम देखकर सबकी आंखों में महेश पांडे का सम्मान एकाएक बढ़ गया। नीलामी का दिन पास आ रहा था। वह दिन भर घूम घूम कर धर्म करम के लिए रुपए इकट्ठे कर रहा था। सुबह उठा तो मन न लगा और शांति के लिए झील की ओर चला गया। सोना पतारी का झुंड रात भर के बाद उड़ने ही वाला था कि एक गोली की आवाज़ आई और खामोश पानी में एक हलचल हुई। उसका मन भारी हो गया। वह लौट आया। पार्वती की याद उसे फिर से आ गई और नीलामी वाले दिन उसने तीन हजार की बोली लगाकर चबूतरे के पास वाली ज़मीन नहीं बल्कि दलदली neeli jheel खरीद ली। लोगों की आंखें फटी रह गईं। मंदिर का नाम लेकर इसने तो धोखा दे दिया, रुपया हजम कर गया, लेकिन उसने किसी को कुछ जवाब न दिया। अब तो वो पार्वती को भी कोई जवाब नहीं दे सकता था। महेश पांडे लिखना पढ़ना तो जानता नहीं था। बस झील वाले रास्ते के पहले एक पेड़ पर उसने एक तख्ती टांग दी थी जिस पर उसने लिखा था, यहाँ शिकार करना मना है, और नीचे की पंक्ति थी, दस्तखत neeli jheel का मालिक महेश पांडे।